मद्धी परदेश के खरगोन जिले में फिर एक बार सरकारी साक संस्था द्वारा करोडों रुपे की हेरा फेरी करने का मामला सामने आया है। इस बात का पता उस समय चला जब पेसों के अभाव में एक बेटी का परिवार कलेक्टर कार्यले पहुचा और ग्यापन सोपा। इसी को लेकर बुजूर्ग महिला और उसके परिजन शिकायती आविदन लेकर कलेक्टर कार्यले पहुचे और ग्यापन सोपा। इस दोरान महिला के पूतर राजेंद्र कुमरावत ने बताये कि संस्ता द्वारा पेसे वापस देने के नाम पर गोल मोल जवाब दिये जा रहा है। और सेकडों लोगों के करोडों रुपे ड़कार कर संस्ता चंपत हो चुकी है। खरगों से अजे तिवारी की रिपोर्ट। करते हैं कभी फोन उठाते हैं कभी आज कर रहा है यह लोग और मुझ जैसे काफी सारे लोग जिनका पेसा इन्होंने मार्केट से लिए रखाया लेकिन दिया नहीं है। इसे कित्ते लोग लगबक सो से उपर होना चाहिए। क्योंकि क्या राशी तो काफी जादा होना चाहिए। क्योंकि मुझ जैसे चोटा आदमी के एक लाग रुप्य हम लोग ने जमा कर रहे थे उसके अंदर और इतने समय पश्चाद भी हमें एक रुपया नहीं दिया होना है। और अब जब हमारे सिस्टर की सखाय हो चुकी है और शादी की तारीक इसी वज़ा सटकी हुई है कि यह पेसा निकलेगा तो हम लोग आगे की त्यारें शुरू करेंगे अब पेसा मिल जाए और बाकी लोग जितने भी हैं जिनके भी पेसे रुखे में वह भी अगर मालो उनको पेसा मिल जाए अच्छी बात है कि कि संस्ता में कोई गति विदी नहीं है को एक्टिवेस्ट विक्ति नहीं है हुआ पर फिलाल कि स्तति में कुई सब्से पहले सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें